नमस्कार स्वागत है आप सभी का डीडी न्यूस के इस खास बुलेटिन एक्सप्रेस 100 में जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं राजनीती, मनुरंजन, देश दुनिया, खेल और व्यापाल जगत की सभी बड़ी ख़वरों को एक्सप्रेस यानि फटाफट अंदास में मैं हूँ शेहला निगार आई है, ख़वरों को देख लेते हैं ते इस रफ तरक साथ दीजे पीना, आज परश्ट मंगाल में सुबाद 6 वजे से शाम 6 वजे तक आम हर्ताल का किया आया आहवान राज्य सजे वाले तक मार्च में भाग लेने वारे लोगों पर पुलिस कारवाई के खिलाफ या अंदोलन दूसरी तरव बंगाल सरकार ने राज्य के लोगों से इस बंद में भाग नहीं लेने का आग्रह किया है सरकार ने कहा है कि प्रशासर ये सुरिश्ट करेगा कि बंद के कारण सामाने जन जीवन प्रभावित ना हो भाजपा निता अग्निवित्रापॉल ने राज्य सरकार के विरूध में भाजपा द्वारा बुलाएगे 12 घंटे के बंगाल बंद की समीक्षा किया अग्निवित्रापॉल ने कहा कि कोलकारा पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश का उलंखन किया केंद्रिय मंत्री और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने कहा कि पश्चिम बंगाल की सडकों पर ममता बनरजी की सरकार और उनकी बरबर पुलिस ने जुखिया वो निंदनिये है और मानबता को शर्म सार करने वाला है बंगाल की जनता उनके साथ खड़ी रही बंगाल में बीजेपी के अध्यक्ष और केंद्र में मंत्री सुकांथ मजूमदार ने कहा है कि कोलकाता में चात्रों के नावर्ना आंदोलन में जिस तरह की बरबरता ममता सरकार की तरफ से दिखाई जा रही है वो लोगतंद्र की छबी को गहरा नुकसान पहुंच जाती है खिंद्री मंत्री सुकांथ में जूमदार ने कहा कि बंगाल में महला सुरक्ष पर बोलना आपराज जैसा है जबके मंतार आज में दुशकर्ण और हत्य की घटनाय आम हो गए है बंगाल विधान सभावे विपक्ष के नेता शुबेंदू अधिकारी ने कहा कि अगर मंता सिरकार द्वारा बरबरता नहीं रोकी गई तो पश्चिम मंगाल को ठप कर दिया जाएगा पश्चिम मंगाल के कवर्नर आना अन्डोस ने कहा कि ने आए लोगों का अधिकार है प्रतर्शन रोकने के लिए सिरकार ने अत्यदेक पोलिस बल का प्रयोग किया राज़िपाल ने कहा कि परिस्थिती जीओ और चीनेतों की है डॉक्टरों की सुरक्षा बुलेकर ग्रे सचेव और स्वास्ते सचेव की सह अध्यक्ता में आज उत्यस तरिया बैठक बुलाई गई है वीडियो कॉन्फरेंस के जरीर आज़ो में मुख्खे सचेव और पुलिस महानदेशक शामिल होंगे स्वास्ते मंत्रा रेंदेश भर में व्यक्तियों और वेविन हित्धार को से सुझाओ मांगने के लिए अपनी वेबसाइट पर अन्टेएफ के लिए सुझाओ शीरशक के अंतरगात एक राश्ट्रे पोर्टल बनाया है राश्ट्रे पोर्टल प्राथ सुझाओं को स्वास्ते मंत्राले द्वारा एंटेफ के सदस्यों के विचार विवर्ष के लिए भेज़ा जाएगा जाँ विभेन प्रमुक है तिधार कों के साथ व्यापक परामर शूगा विद्धार मंत्री जंधन योजना की 10 साल पूरे होने का आज जश्ट्न बनाया जा रहा है योजना से जुड़े कुछ सवालों का जवाब देकर कोई भी इनाम चीट सकता है विद्ध मंत्री निर्मला सीतर अमन ने कहा है कि जंधन योजना दुनिया की सबसे बड़ी वित्तिय समावेशन पहलों में से एक है माश 2015 में प्रती खाते में और सत बैंक बैलेंस एक हजार पैसट रुपए था जो अब बढ़कर 4352 रुपए हो गया है सप्रिम कोट में आज PMLA फैसले के खिलाफ समीक्षा याज़िकाओं पर सुनवाई होगी कई आज़िकाओं में जुलाई 22 के फैसले की समीक्षा की मांगी गई है दो साल पहले 2022 के PMLA फैसले ने 2002 के अधिनियम के तहट E.D. को दी गई व्यापक शक्तियों की पुष्ट की है वाईश 2002 के अधिनियम के तहट E.D. को व्यक्तियों को बुलाने, गिरफ्तारिया करने, छापे मारने और संदिक्तों की संपत्ते जब्त करने का अधिकार मिला था करनाटक में बीजेपी ने मार्च 2014 में कॉंग्रेस सद्धेक्ष मलेकार जुन खड़गे के परिवार दौरा संचाले ट्रस्ट को करनाटक अधिक शेत्र पिकास बोड की साइट दिये जाने पर सवाल उठाए है भाजपा का आरोप है कि करनाटक में खड़गे परिवार के एक ट्रस्ट को करनाटक अधिक शेत्र पिकास बोड ने पांच विकर जमीन बेंगलूरू के हाई-टेक डिफेंस एरोस्पेस पार्ट में दी गई है जबकि ये जमीन सी कोटे के तहाइत नागरे के सुविधाओं के लिए आरक्षित थे बीजेपी ने करनाटक जमीन घोटालिक आरोप लगा देख कौंग दे सिद्धेक्षम अलिकार जुन खड़ गया उनके मंत्री बेटे प्रियंग खड़ गया और राजिके मुख्यमंत्री सिथर अमया के स्तीफे की मांगी 36 गड़ सरकार ने महादेव बैटिंग एप सत्रा मामले की जाच को आधिकारिक रूप से CBI को स्थानांत्रत कर दिया है इस मामले में पूर्व मुख्यमंत्री भुपेश बखेल पर कमपीर आरोप है जाखन के पूर्व मुख्यमंत्री चमपाई सोरे इनने भाजपर में शामल होने के फैसले पर कहा है कि उन्हें प्रधानमंत्री पर विश्वास है जे-म-म से बीजे-पी में शामल होने चा रहे चमपाई सोरे इनने कहा है कि संथाल पर गना में बांगलादीशी गुस्पैट और आरीबास्यू के अस्तिद्व की सबस्या को लेकर केवल बीजे-पी ही कमपीर है बाकी दल केवल बोट की राजनेती का पहे है चमपेई सोरे इनने जे-म-म छोड़ने को लेकर कहा कि पार्टी में कोई ऐसा फोरम या बंच नहीं था जहां वो अपनी पीड़ा को व्यक्त कर पाते पार्टी के सीनियर नेता स्वासे कारणों से राजनीती से दूर हो चुके है तुबगा में जारकन के मुखे मंद्री हेमन तुसोरे इनने मीडिया के सवालों के जवाब में कहा कि हमने क्या किया नहीं किया इसका फैसला राजनी की जनिता महिला और युबा करेंगे जबो कश्मीर में विठान सवच चुनाओं के पहले चुराण के लिए दाखिल नमांकर पत्रों की आज चाच होगी पहले चुराण की वोटिंग अठ्धारा सितम पत हो है जुमकिश्मीर में पहले जरार में चुनाओ लणने वाले कोड़ी दूस्सों नियासी उमीदवारों ने नाम अंकर पर दुर्दाफिल किया है नाम अंकर वापस लेनी का समय 30 अगस तक है हर्याणा विधान सबस्चनाओ में जन्नायक पार्थी के दुश्यन 24 अला और आजाज समाज पार्थी के चंदरुश्विकर आजाज साथ में चुनाओ लणने का फैसला किये है इस बार हर्याणा में 70 सीट पर जेजेपी चुनाओ लणने जा रही है और 20 सीट उपर आजाज समाज पार्थी चुनाओ लणने है दुश्यन चौटा अला ने का है कि वो बीजेपी के साथ नहीं जाएगा आजा समाज पार्थी कांशी राम के अध्याक्ष और सांसा अधर चंद शेकर आजाद ने कहा है कि 20 सीटे ऐसी हैं जहां उनके गटवन्दन की अच्छी पकड़ है जगदंग विकापाल के अध्यक्षता वाली जेपीसी ने वक्फ संशोधन विधेयक पर 15 दिनों के भीतर आम लोको और विशेश रूप से गैर सरकारी संगटनों विशेशक्जियों के तधार को और संस्था में से उनके विचार और सुझाओ मांगे जेपीसी को भेजे गए ग्यापन या सुझाओ समीती के अभी लेखों का हिस्सा होंगे वा इन्हें गोपनी यह माना जाएगा समीती के समाक्ष उपस्तित होने के चुक लोगों से इसका उलेख करने को कहा गया सबीश कुमार को रेल्वे वोल्ट का नयाद देख और CEO नहीं उक्ति किया गया है विभारत ये रेल्वे मेकनिकल इंजीनियर सेवा के 1986 बैच के अधिकारी है आंटर प्रदेश में आज से एक आबिनेट प्रणाली लागू हो रही है ये प्राली राश्ट्रे सुच्रा विज्यान केंद्र एन आई सी ने विक्सित की है इसका उद्देश एक कैबिनेट बैठको को कागर से रहे ते प्रारूप में परिबर्दित करता है इस एक आंटर मंत्राली एक इंद्रिय दल बार की विनाश्टारी स्थितिक जायसा लेने के लिए त्रिपुरा का तौरा करेगा इस प्रामे बार्द से प्रभावित बहत्तर हजार से अधित लोगों ने राजी के चार सो बानवे राहत शिप्रों में श्रॉनली है शिविरों में खाना पारी चिकित सा सुविधाउ सहे राहत समकरी का इंतजाम किया गया है मौसम विभाग ने गुझरात के सौराश्ट और कच्छ में अलग-अलग स्थान उपर तेज वर्शक अनुमान के साथ अगले 48 खंटे के लिए राज्य के कई जिलों में रैडलर चारी किया है गुझरात के अधिकतर जिलों के लिए बारिश करेरलर चारी किया गया है हमताबाद दवडूरा समेत कई जिलों के लिए अचानक बार के ख़तर की चेताब दीती है मोल भी समेत राजी के ज्यादतर टैम में फानी का इस्तर काफी बढ़ गया है गुझरात में निशले अलाकों में रहने वाले 23,000 से अधिके लोगों को सुरक्षित इस्तानों पर पहुचाए गया है और 16,000 से अधिके लोगों को बचाए गया है बिहार में भागलपूर, मुंगे, पश्चिम, चंपारन, खगडिया, कटिहार और कुछ अन्न जिलों में 12,000 लोग विस्थापित हो गये हैं गंगा, गंडा, कोशी, महानन्दा, खत्रे के दिशान से उपर बह रही है रहार के उत्तर पश्चिम, पूर्वी, भागों में तेज बारिश के लिए आज यलो अलर्ट है अगले 24 घंटे के लिए सारान, भूजपूर, वेशाली, भागलपूर और बांकाज, यलों के लिए भी अलर्ट शारी किया गया है दिल्ली NCR में देर रात कई हिस्सों में जमाज़ां बारिश होई, इसके चलते कई हिस्सों में चल भरा हो गया है, आब अगमन भी प्रभावित हुआ है विभाग के अनुसरार दिल्ली NCR में रहने वाले लोग इस पूरे हफ़ते बारिश के लिए तैयार रहें, 30 अगस्त तक बारिश का अनुमान है CBI ने आए कर विभाग के प्रधान आयूतर संदुश कुमार और चार अनिकों विभेन कर निर्धारन करताओं से 10 लाख रूपे की रिश्वत लेने के आरूप में गिराफ्तार किया है CBI के अनुसार संदुश कुमार पर आरोप है कि वो अपने अधिकार क्षेतर के तहट अपने पद कदर रूपीयोग करके विभेने निर्धारन करताओं को अनुशित लाब पहुचाने के लिए कथेत रूप से रिश्वत मांग रहेते विट्व मंत्री निर्वला सीतरवन ने कॉंग्रिस पर भ्रामक सूचना पहलाने का आरूप लगाते बिठाए कि हाल ही में पेश की गई UPS की नई योजना है और इसे NPS की जगा नहीं लाया क्या है विट्व मंत्री ने कहा कि चालो विट्वर्श के दौरान परधान मंत्री जंधन योजना के तैद करीब तीन करोर नेक हादे खोले जाने की संभाब ना है विट्व मंत्री ने कहा कि आगामी GST परिशुद की बैठक में अधिकारियों की समिती दरू को तरक संगत बनाने पर एक प्रस्तुती देगी हाला कि दरू को तरक संगत बनाने पर आखरी फैसला अगली बैठक में लिया जाएगा कोईला मंत्रा लेने 25 सगस तक कोईले के समगर उतपादन में व्रिधी हासिल की है वित्वर्श 2024 के लिए 25 सगस तक संचेई कोईला उतपादन 370.67 मिलियन टन हो गया तकनीकी वस्त के क्षेतर में उभरते अन्वेशकों के लिए अनुसंधान एवं उद्यमिता हेतू अनुदान योजुना के तहट चार स्टार्टप्स को मंसूरी दी गई है और हर स्टार्टप को लगभग 50 लाक रुपे के अनुदान दिया गया है फिलाल एक छोड़ा सब ब्रेक ब्रेक के उस पार खबरों का सफर जारी रहेगा देखते रहे है एक्स्प्रेस अंड्रेक बात जब पीडियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्यदारी बड़ी हो जाती है गैलन्ट समझता है इस जिम्यदारी अब डबल-म रिप्स के साथ गैलन्ट एडवांस टी-म-टी रिबार निर्मान का रियल हीरो सुरक्षा थी गारंटी हर चीज में ज़रूरी है चाहे वो मश्किल स्टंट हो या चीफ असल इसलिए ले आईए आईयल के ट्रैक्टर ब्रैंड का शिर्बार जो देता है सुन्डी और ट्रिप से सुरक्षा की गारे दे भारत में सलाना हजारों लोग हाथी पाउ नाम की बीमारी की चपेट में आकर जीवन भर के लिए अपाहिज हो जाते हैं हाथी पाउ एक मच्छड के काटने से फैलता है हाथी पाउ का कोई इलाज नहीं है साल में सिर्फ एक बार सरकार द्वारा दी हुई मुफ्त दवाएं खाएं और इस बिमारी से अपने आपको और अपने परिवार को बचाएं दस अगस्त को हाथी पाउ से बचाव की दवा अवर्शे खाएं अपने आपको और अपने परिवार को इस दर्दनाग बिमारी से बचाएं दूर संचार नियामक क्राई की तरफ से बुलाएगी बैठक में प्रचार के लिए वॉइस रोबो और प्री रिकॉर्ड़ेट कॉल करने वाले स्पाम कॉलर पर ततकाल कारवाई करने के बारे में भी जुच्चा की गई सेबी ने राना शुगर्स और उसके प्रवर्तकों को अधिकारियों को प्रतिभूती बाजार से दो साल के लिए प्रतिवंधित किया इसके अलावा कोश्पी हेरा फेरी के लिए 63 करोर दुपे का जुर्माना भी लगाया देश के प्रमुख बंदरगा, हूंप के बंदरगा, एबं गूदी गंच्च्वारी संगर्चनों ने आज से प्रस्तावित अपनी अनिश्चित गालीन हर्ताल टाली वानेजेक एलेक्ट्रेक वाहन निर्माता, यूलर मोटर्स ने छोटे वानेजेक वाहन खंड में उतरने की खोशना यूलर मोटर्स ने कहा कि उसका नया एस सीवी, लागत प्रभावी और उच्चि प्रदर्शन वाले अंतर शहर परिवहल समाधान की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए डिसाइन किया जाएगा आइफोन भी निर्माता एपल ने भारती मूल के केवन पारिक को अपना नया मुख्य वित्ती अधिकारी नियूट किया फार्दी एरटेल ने इस बात की पुष्टी की है आधिकारिक पुष्टी की है कि कमपनी जलते ही विंक मुजिक आप को बंद करने वाली है फार्दे एरटेल ने कहा है कि विंक म्यूजिक एप और विंक म्यूजिक के कर्पचारियों को एरटेल कंपणी के एकोसिस्टम मिलाया जाएगा हिंदुस्तान यूनि लिवर को आईगर विभाग से 962.75 करोर दोपे का टेक्स नोटिस मिला है इसमें 329.333 करोर दोपे का ब्याज भी शामिल है जैस के सबुंसे इंडिया हैल्थ फूद ट्रिंक के आई पियार के अधिक गहर के लिए खर्च 3045 करोर दोपे के टीडियास ना काटने से सब्बंध ये नोटिस है अमेरिका नियाए विभाग के विश्विश वकील जैक स्मित ने 2020 के अमेरिकी राश्टपती चुनाओ में दखल की कथित कोशिश के लिए पूर्वर राश्टपती ट्रम के खिलाफ फिर से अभियोग चलाए जाने की अपील डायर की है नैयारो पत्र में कहा गया है कि ट्रम 2020 का चुनाओ हारने के बाद भी सत्ता में बने रहने के लिए छे अग्याद सेहश रियंत्र कारियों के साथ छे जनवरी 2021 से पहले परिरामो को पलटे की साज़िश रची थी उतर कोरिया लगातार अपने हत्यारों के सखीरे को पढ़ाने में लगा हुआ है और इसी क्रम में उतर कोरिया ने अपग्रेड़िड 247 रॉकेट लॉंचर परणाली के सफलता पूरवक परिक्शन किया है उत्रकोरिया ने उन्नत रॉकेट लॉंचर परणाली से अपने लक्षे के प्रतिय का अगरता को सिद्ध किया है सब्ता की शुरुआत में उत्रकोरिया के श्यासक ने किम जोंग उनके नहे आत्मधाती जोन के परीक्षणों का निरीक्षण किया युट्रेन के राश्पती वाल्डेमिल्स जिलन्सकी ने कहा है कि दूस के साथ युद्धिसमाप्त करने के लिए अमेरिकी राश्पती और उनके दूसमभावित उत्राधिकारियों कमला हैरिस और टिम वाल्ड के सामने एक शांती यूज़ना पेश करेंगे जिलन्सकी ने कहा कि वो सितंबर में न्यू यूज़क में सेयुट राश्पती भाग लेने के लिए अमेरिका जाएंगे और बाइटन से मिलेंगे पूर रिपॉब्लिकन राश्पती के दोसो से अधिकर्मचारियों ने आगामी चनाव में डोनल्ड ट्रम की तुलनावी भारत वनशी प्रत्याशी और देमोक्रेटन लेता कमला हैरिस के समर्थर करने का अईलान किया चीन ने कनादा पर से अरक्षन बादकार ओप लगाया क्योंकि प्रधार मंत्री जस्तिन टूडों की सरकार ने चीनी निर्मित अलेक्रिक वाहनों के आयार पर सौप रतिशत ट्यारिफ लगाया चीन निवारे जिमंतरार में कहा है कि टारिफ वैश्विक और दियों की को और आप उर्धी शुर्ण खलाओं की स्थर्था को बाधित करेगा चीन का नादा आर्थे को और व्यापारिक संबंधों को कमफीर रूप से प्रभावित करेगा पाकिस्तान के प्रधार मंतरी शेहबास शरीफ ने बलुजस्तान में हुए आतंकवादी हमलों की निंदा करते विया आतंकवाद को जड़ से खत्म करने का संकल्ब तोहराया पलुजस्तान में हालिया हमलों भी सैथ स्लोग मारिक है इस बीच पाकिस्तानी सेना ने कहाए कि खैबर जिले में सुरक्षा बलुग की कारवाई में 25 सातंकवादी धेर हुए और 11 खायल हुए आज से शुरू होने जा रहे हैं आठ सितम्बर तक इन खेलों में दुनिया भर के 4000 से अधिक एथलीट पदक इस परधाओं में भाग लेंगे आला लंपे खेलों के इतिहास में भारत ने इस बाच्चोरास की खिलाणियों का सबसे बड़ा दल भीजा है उद्खाटन समारों में सुमेत आंतल और भाग श्री जादव भारत के सहीं उसे द्वज वहां खोंगे भारत फिजैशा इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के ने चेर्मेन बन गए है जैशा को निर्विरुध अध्यक्ष चुना गया है जैशाह एक दिसंबर को ICC चेर्मेन का पत संभालेगे जैशाह फिलहाल BCCI के सच्चेव हैं वो ICC के अधेक्श बनने वाले पांच में भारती है हर्मन प्रेत को और टीम की कप्तानी में ICC महला T20 बिश्व कप के लिए भारती दल का एलान कर दिया गया है तीन अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक दुबई और शार्जाह में खेले जाएंगे ये मुकाबले भारते दल्बेश एपाली वर्बाद इपती शर्मा जमाइमार रोड्रेग्स रिचल खोश पूजा वस्टाकर अरुंधती रेड़ी रेनुका सिंग ठाकुर देयालन हेमलता आशा शुम्रा राधा यादाव और संजना संजीवत शामिल है विकेट कीपर बले बाज ये इस्तिका भातिया और इसके नौल राउंडर श्रेंका पाटिल को भी फिटनेस के मांदान पूरा करने की शर्त पर टीम में शामिल किया गया है भारत को प्रतियों किता में आउस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड, पाकस्तान और श्रीलंका के साथ ग्रूप A में रखा गया है महिला टी-20 वे शुकप के लिए इंग्लेंड ने अपने टीम का च्रेयन कर लिया है पैंग्लेंड ने अपनी टीम में इस्पिनल, लिंसिर, स्मित और विकेट कीपर बैटर वेस हीट को शामिल किया है मोहन बागार ने रोमांचक जीत के साथ जूरंड कप के फाइनल में स्थान बना लिया है इसे ही फाइनल में मोहन बागार ने पैंगलूरू AFC को पैनल्डी शूट आउट में 4-3 से हरा दिया निर्धार इस सबीकिसम आप्ती पर मेंच दो-दो की बराबरी पर रहा जिसके बाद मेंच का फैसला पैनल्डी शूट आउट में हुआ फाइनल में मोहन बागान का सामना नौर्ट इस्ट उनाइटेड से होगा पार्सिलोना ने ला लीगा में अपने जीत के सिलसिले को काइम रखते हुए रायो बैले के नो को रोमांचिक मुकाबले में दो एक से हरा दिया इस जीत के साथ बार्सेलोना तीन जीत के साथ लीग में शीश परपनी हुई है बार्सेलोना ने गोल से पिछडने के बाद वापसी करते में जीत हासिल की बार्सा के लिए पेड्री और राजाने अल्मों ने गोल किये यूएस ओपन के पुरुशेकल में एएक सिनर को पहले दोर में चीत हासिल करने के लिए कड़ी महनत करनी पड़ी सिनर ने पहले दोर में अमारिका के मांकेजी मैंक्जिनल को 2-6-6-2-6-1-6-2 से हराया प्रुशेकल में ही रूस के डैनेल मैध्विदेव को भी पहले दौर में चीत हासिल करने के लिए चार सैटों तक संघर्श करना पड़ा मेध्विदेव ने सर्भिया के तुसान लाजुन पिच को श्वेतीन तीन छे श्वेतीन छे एक से शुकस्ति कर दूसे दौर में पवे के रूप एक बड़ा ओलेट फिर भी तेकने को मिलाए सिट सिपास को ऑस्ट्रेलिया के थनासी को का निकस्सा ने शिकस्ति है महला एकल में शिर्च वरियता प्राप तोलेन कीगा श्वान तेक ने आसान जीत के साथ अपने अभ्ध्यान की शुरुआत की श्वान तेक ने पहले दौर में रूस की कमिला राखे रोबा को सीधे सैटों में छे चार साथ शे से शिकस्ति रोबार की चैंपियन जापान की नाउमी उसाका ने यूस उपर में जीत के साथ वाप से की है उसाका रिंटरस में वरियता प्राप त्ये लेना और स्टापिंग को को सीधे सैट में 6-3-6-2 से हराने में सफल ना पाई महिला एकल में चौती वरियाता प्राप तैलेना राई बानिकिना भी आसान चीप के पहले दौर की बाधा पार करने में सफल रही है राई बागिना ने आस्ट्रेलिया की डेस्टेरियेवा को छेक साथ छे सहरा कर दूसरे दौर में जगावर आई जस्टिस हेमा समिती की रिपोर्ट के बाद कई महला करा कारो द्वारो उठाए लगाए गये यौन उत्पिरन के आरूपो को देखते वे असोसियेशन ओफ मल्यालम मुवी आर्टिस्ट की कारेकारी समिक्ती को अब भंग कर गया है जस्टिस के हेमा समिती की रिपोर्ट के बाद मल्यारे अभिनेता मुहनलाल ने असोसियेशन ओफ मल्यालम मुवी आर्टिस्ट के अध्यक्ष के पत से इस्तीफ़ा दे दिया है करीना कपूर खान ने अपनी किताब प्रेगनेंसी बाइबिल विवाद से जुड़े मामले में हाई कोर्ट के नोटिस का जवाब दिया है उन्होंने कहा है कि उनकी मनिश्वा किसी भी धार्मिक भावना आहत करने की नहीं है इस्तीटू ने बॉक्स ओफिस पर चंद दिनों के अंदर ही 400 करोड का आकड़ा घरेलू बॉक्स ओफिस पर पार कर लिया है तेरा दिन में घरेलू बॉक्स ओफिस पर इस्तीटू ने 443.5 करोड तक की कबाई कर ली है इस्तीटू की सफलता के बीच अभिनेत राजकुमार राउने इंस्टरक्राम पर अपनी इस सुपर हिट फिल्म के सेट से एक अंदेखी तस्वीर शेयर की है डिलेटेट सीन में राजकुमार लड़की के रूप में नजर आ रही है फिल्म स्टीटू में सरकट करदार ने भाने वाले एक्टर सुनील कुमार को सलमान खान के शो बिग बॉस का आफर मिला है इस पर सुनील ने कहा है कि वो फिल्हाल बिग बॉस में शामिल होने के बारे में सोच रही है अक्षे कुमार विश्रू मान जूगिया कामी फिल्म कनपपा के साथ अपनी तेलगू डेब्यू करने वाले हैं फिल्म में सुपरस्टार प्रभास और मोहनलाल का भी कैमियो होने वाला है एक्टर फरहान अफ्तर ने एनिमल में रनवीर के किरदार रनविजे को बेहत परिशान करने वाला बताया उन्होंने कहा कि फिल्मों में लीड करेक्टर को अलफा मिल दिखाने का ट्रेंट बढ़ रहा है ठीड एक्टरेस नवीना वोले शादी के साथ साल बाद अपने पती जीत करनानी से अलग हो रही है और अभी नेत्री ने खोद इन खबनों की पुष्टी की है नवीना ने इंस्टेग्राम पोस्ट में बताया कि तलाक की लीगल फॉर्मेलिटी शुरूर हो गई है फिल्हाल एक्सप्रेस न्यूज में इतना ही डीडी न्यूज पर खबनों का सफर लगातार चारी है देख तेरेगे डीडी न्यूज नमस्का